फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की और साथ में हम बात करेंगे पीएनबी की। दोनों स्टॉक के अंदर गिरावट का माहौल बना हुआ है, थोड़ा सा डाउनफॉल है, लेकिन क्या यहाँ पर निवेश किया जा सकता है? क्या आने वाले समय में ये दोनों सरकारी बैंकें हमें शानदार रिटर्न दे सकती है? और जिस तरह से एआरसी का गठन हो रहा है, आने वाले समय में जो इनका बैड एनपीए उनसे इनको निजात मिल जाएगी, तो क्या इन शेयरों में अब निवेश करना चाहिए? जिस तरह से सरकार बहुत सारी बैंकों को प्राइवेट करने की कगार पर खड़ी है, बहुत सारी बैंकें आने वाले समय में प्राइवेट हो जाएगी, तो ऐसे समय में क्या दाव लगाना चाहिए इन शेयरों के ऊपर? क्या भविष्य बन सकता है एसबीआई का और साथ में पीएनबी का? तो दोनों को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या ये आने वाले समय में हमें शानदार रिटर्न दे सकते हैं या इस समय इन शेयरों से दूर रहना चाहिए। तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इनके लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म टारगेट क्या रह सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले एसबीआई के कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। एसबीआई का स्टॉक करीब 422 पर ओपन हुआ, हाई बनाई 424 की और लो बनाया 418 का। एंड में इसने 418 की क्लोजिंग दी थी, यानी 0.62% की गिरावट में बंद हुआ है। रिजल्ट एसबीआई की बात करें तो बहुत ही शानदार पेश किया उसने क्वार्टर वन का। क्वार्टर वन में टोटल इनकम बैंक की 93,266.94 करोड़ रुपीज़ रही है, जो डाउन है 9.83% क्वार्टर मार्च के। मार्च क्वार्टर में इनकी total income one lakh three thousand four hundred thirty point six four crore rupees थी, परंतु 6% ज़्यादा है पिछले साल सेम क्वार्टर से। पिछले साल सेम क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम 86,984.33 करोड़ रुपीस की थी और बैंक ने net profit after tax 7,379.91 crore rupees का बताया। तो बहुत ही शानदार इसका रिजल्ट है और ये एक अकेली ऐसी बैंक है जो अभी भी अपने जो इसका फेयर वैल्यू से काफ़ी कम में मिल रही है। अगर इसका फिर से रिवैल्यूएशन किया जाए तो इसकी प्राइस तो प्राइवेट बैंकों के मुकाबले बहुत ही कम है। तो इसको आपको लॉन्ग टर्म नज़रिए के साथ में होल्ड करना चाहिए, यह आने वाले समय में आपको शानदार रिटर्न दे सकती है। और पिछले 3-4 साल के इसके फाइनेंशियल ट्रेंड को चेक करें तो लगातार परफॉर्मेंस इसकी अच्छी हो रही है। 2018 की बात करें तो three point zero seven one, three point zero seven lakh crore rupees का इनका रिवेन्यू बना था और उस समय बैंक को 0.05 लाख करोड़ रुपीज़ का लॉस हुआ था। और 2019 की अगर बात करें तो 3.31 लाख करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू बना और 0.02 करोड़ लाख करोड़ रुपीज़ का इनको प्रॉफिट मिला। तो यहाँ पे प्रॉफिट की संभावना बन गई। और 2020 की बात करें तो 3.6 लाख करोड़ रुपीज़ का टोटल रिवेन्यू बना और प्रॉफिट में अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई, 0.20 लाख करोड़ रुपीज़ का इनको प्रॉफिट मिला। अब बात करें 2021 की तो 3.85 लाख करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू मिला और इनकी प्रॉफिट हुई 0.22 लाख करोड़ रुपीज़। तो लगातार आप देख लो 2018 में बैंक को लॉस था, लेकिन 19 से लगातार रिवेन्यू और प्रॉफिट दोनों बढ़ रहे। इससे एक बात समझ में आ रही है कि आने वाले समय में इसका भविष्य बहुत ज़्यादा उज्जवल है।
इसके शेयर होल्डिंग अगर पैटर्न को डिस्कस करें तो बहुत ही शानदार निकल के आ रहा है। और प्रमोटर की होल्डिंग इसमें दिसंबर में 57.64 परसेंट थी, मार्च में 57.63 परसेंट थी और जून में थोड़ा सा कम हुआ है 57.62 परसेंट हुआ है। तो मामूली सी गिरावट है, कोई भी शेयर इसके गिरवी नहीं है। एफआई की बात करें तो लगातार अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं। दिसंबर में इनकी 9.82 परसेंट की होल्डिंग थी, मार्च में उसको 9.94 परसेंट कर लिया और जून क्वार्टर में उसको 10.34 परसेंट कर लिया। तो F I S B I पे भरोसा करें, लगातार अपना निवेश वो बढ़ा रहे। डी I की बात करें तो उनका भी निवेश अच्छा खासा बना हुआ है। दिसंबर में 24.88 परसेंट था, मार्च में 24.41 परसेंट था और जून क्वार्टर में 24.17 परसेंट है। तो कुछ उन्होंने प्रॉफिट बुक किया, लेकिन अभी भी शानदार उनकी होल्डिंग 24 परसेंट की तीन क्वार्टर से बनी हुई है। म्यूचुअल फंड की बात करें तो उनका भी निवेश शानदार तरीके से बढ़ रहा है। दिसंबर में 12.72 परसेंट की होल्डिंग थी, मार्च में कुछ कम किया 12.57 परसेंट की, लेकिन जून क्वार्टर में फिर से बढ़ा दिया 12.75 परसेंट कर दिया होल्डिंग। तो लगातार म्यूचुअल फंड इसमें निवेश बढ़ा रहे। अदर्स की अगर होल्डिंग की बात करें जिसमें जनरल पब्लिक भी है तो 7.66 परसेंट की मामूली होल्डिंग है। मार्च में कुछ बढ़ी 8.02 परसेंट और जून में फिर घटी 7.87 परसेंट। तो ये शेयर होल्डिंग पैटर्न से समझ में आ रही है बात कि बड़े बड़े फंड हाउस और एफआई इसमें निवेश कर रहे हैं, म्यूचुअल फंड इसमें निवेश कर रहे हैं। अगर बड़े म्यूचुअल फंड की बात करें तो H D F C balance advantage ने इसमें four thousand seventeen point three nine crore rupees का निवेश किया हुआ है और nine point five four percent की होल्डिंग ली हुई है। H D F C flexi cap ने इसमें two thousand five hundred eighty nine point six five crore rupees का निवेश करके ten point one eight percent की होल्डिंग ली है। H D F C top hundred ने one thousand three hundred eighty two point nine six crore rupees का निवेश करके six point nine three percent की होल्डिंग ली हुई है। कोटक फ्लेक्सी कैप ने one thousand three hundred thirty eight point five eight crore rupees का निवेश किया है और three point six one percent की होल्डिंग ली हुई है। I C C I C I C Pru balance ने करीब seven hundred forty three point zero eight crore rupees का निवेश करके टू पॉइंट टू परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। एस बी आई इक्विटी हाइब्रिड ने one thousand one hundred sixty five point eight six crore rupees का इन्वेस्टमेंट किया है और two point six eight percent की होल्डिंग ली है। मेरे एसेट लार्ज कैप ने one thousand fifty four point zero three crore rupees का निवेश करके three point eight four percent की होल्डिंग ली हुई है। S B I blue chip direct ने nine hundred seventy seven point nine nine crore rupees का निवेश किया है और three point three four percent की होल्डिंग ली हुई है। निप्पॉन इंडिया लार्ज कैप ने eight hundred forty two point zero one crore rupees का निवेश करके एट परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। साथ में फ्रैंकलिन इंडिया ने seven hundred forty two point seven zero crore rupees का निवेश करके nine point eight four percent की होल्डिंग ली हुई है। तो बहुत ही शानदार बड़ी बड़ी म्यूचुअल फंड की होल्डिंग हो रही है। एंट्री पॉइंट बहुत अच्छा बन रहा है, स्टॉक बिल्कुल ओवरबोट जोन में नहीं है और ना इसके ऊपर कोई रेड फ्लैग है। और 175 इसका 52 वीक का लो और 467 इसका 52 वीक का हाई है। फिलहाल स्टॉक बहुत अच्छा लग रहा है और यहाँ पे आपको एंट्री करनी चाहिए। अगर शॉर्ट टर्म टारगेट लगे इसका पिवट लेवल की बात करें तो फिलहाल यहाँ से स्टॉक गिरने पे 417 फर्स्ट सपोर्ट है, सेकंड सपोर्ट 414 का है और थर्ड सपोर्ट इसका 410 का है। तो फिलहाल भी स्टॉक अभी 400 के नीचे जाने की संभावना कम है, इसके ऊपर ही ट्रेड करने की संभावना बन रही है। यहाँ से दौड़ने पे 423 फर्स्ट टारगेट है, सेकंड टारगेट 427 का और थर्ड टारगेट इसका 429 का है।
तो स्टॉक अभी करीब 400 का ऊपर ही बना रहेगा और यहाँ से ये कभी भी एंट्री के लिए अच्छा बन रहा है, आपको निवेश करना चाहिए। इसमें आप अपना लॉन्ग टर्म नजरिया लें। अगर आप पाँच साल के लिए भी अगर निवेश करते हैं स्टॉक के अंदर तो ये डेफिनेटली वन थाउजेंड तक जाएगा और ये निवेश के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है क्योंकि गिरावट में आपके इन्वेस्टमेंट को ये संभालेगा। देश की सबसे बड़ी बैंक है और कारोबार इनका लगातार बढ़ रहा है, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग बढ़ रही है, एफआई की होल्डिंग बढ़ रही है, तो इसमें आपको निवेश करना ही चाहिए। अब चलते हैं हम पीएनबी की तरफ। तो पीएनबी स्टॉक ओपन हुआ कल 36.70 पर, 37 की हाई बनाई, लो 36.10 का और अंत में 36.20 पर 1.50% डाउन पर क्लोजिंग दिया। तो गिरावट है और ये काफ़ी समय से थोड़ा सा अंडर वैल्यू भी चल रहा है स्टॉक, परंतु यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आने वाले समय में स्टॉक में मजबूती देखने को मिलेगी। क्वार्टर वन के अगर रिजल्ट को हम देखें तो टोटल इनकम 22,815.41 करोड़ रुपये रही है, जो 0.16% ज़्यादा है मार्च क्वार्टर से। मार्च क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम बैंक की 22,779.56 करोड़ रुपीज़ थी और पिछले साल सेम क्वार्टर से 7.73% डाउन है। पिछले साल सेम क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम 24,727.72 करोड़ रुपीज़ थी। बैंक ने net profit after tax 1,168.33 crore rupees का बताया था। तो इस लेवल पर स्टॉक अच्छा लग रहा है। रिजल्ट में थोड़ी सी गिरावट जरूर दिख रही है, परंतु जो रिजल्ट है वो दमदार है, क्योंकि अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम रिजल्ट को देखें तो बड़े लॉस से कम बैंक प्रॉफिट में आ चुकी है। 2018 की अगर बात करें तो 57.61 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू था और लॉस हुआ था 12.11 करोड़ रुपीज़ का। और अगर 2019 की बात करें तो 59.51 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू बना था और लॉस 9.51 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का था। तो यहाँ पर लॉस था बड़ा, लेकिन 2020 में 64.31 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का इनको रेवेन्यू मिला और प्रॉफिट हुआ 0.44 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का। और 2021 आते आते थे यही रेवेन्यू 94.99 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया और इनका प्रॉफिट भी 2.56 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया। तो लगातार 2018 से बैंक का कारोबार अच्छा हो रहा है और इनकी जो रिवेन्यू और प्रॉफिट में बहुत शानदार बढ़ोतरी हुई है और इसी वजह से ये इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा स्टॉक बन रहा है, इसमें आपको निवेश करना चाहिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही शानदार है। प्रमोटर की होल्डिंग दिसंबर में 76.87% थी, मार्च में एजिट रखा लेकिन जून में कुछ कम किया, 73.15% किया। कोई भी शेयर इनका गिरवी नहीं है। एफ आई भी अच्छा अपना निवेश बना रहे, 3.81% की होल्डिंग दिसंबर में थी, मार्च में उसको उसको कुछ कम किया, 2.94% कर लिया और जून क्वार्टर में 2.51% किया। तो थोड़ी सी एफ आई की होल्डिंग कम हुई है। डी आई ने जरूर इसमें होल्डिंग अपनी बढ़ा दी है। 9.9% की होल्डिंग दिसंबर में थी, 9.07% मार्च में किया और जून में उसको 11.27% किया। तो डी आई यानी अपने बड़े फंड हाउस लगातार होल्डिंग बढ़ाए, साथ में म्यूचुअल फंड की बड़ी होल्डिंग बढ़ रही है। दिसंबर में मात्र 0.60% की होल्डिंग दिसंबर में थी म्यूचुअल फंड की, मार्च में 0.92% कर लिया और जून क्वार्टर में तो ज़बरदस्त बढ़ोतरी की है, 2.38% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड की हो गई है। अदर्स की होल्डिंग की बात करें तो 9.34% की होल्डिंग दिसंबर में थी, मार्च में 11.12% किया और जून क्वार्टर में 13.07% किया। तो अदर्स की होल्डिंग में भी थोड़ा सा इजाफा है, लेकिन बड़े म्यूचुअल फंड और हमारे बड़े फंड हाउसेस में लगातार बड़ी खरीदारी कर रहे हैं। एल एन टी आर्बिट्रेज की बात करें तो उन्होंने 36.47 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 0.63 परसेंट की होल्डिंग pnb में ले ली है। H D F C arbitrage की बात करें तो 33.62 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 0.41 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। साथ में कोटक इक्विटी एडवर्टाइज की बात करें तो 102.26 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 0.41 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। edelweiss आर्बिट्रेज ने 85 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 1.32 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। टाटा एर्बिट्रेज ने 51.13 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 0.41 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। आदित्य बिरला एस एल एर्बिट्रेज ने 46.52 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 0.53 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। साथ में डीएसपी डायनामिक एसेट एलोकेशन ने 26.35 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 0.65 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। आईसीआईसीआई प्रू इक्विटी एडवर्टाइज ने 43.42 करोड़ रुपीज़ का निवेश किया है और 0.29 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। SBI long term equity fund ने 42.28 करोड़ रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करके 0.41 परसेंट की होल्डिंग ली है। Nippon India ETF PSU bank BE five ने 40.77 करोड़ रुपीज़ का निवेश करके 13.91 परसेंट की होल्डिंग ली हुई है। तो इस तरह से बड़े बड़े म्यूचुअल फंड लगातार इसमें अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। इससे एक बात समझ रही है कि बहुत जल्द स्टॉक में तेज़ी बनेगी और आप इसमें पाँच साल का नजरिया लेके इन्वेस्टमेंट कर ले, ये डेफिनेटली हंड्रेड के पार जाएगा स्टॉक। तो निवेश अच्छा लग रहा है, ये गिरने की संभावना बहुत कम है और pnb अपने इनका जो बैड एनपीए है उसको कम करने की कोशिश कर रही है। तो इसी के तहत जो अपना वो बड़ा एक एनपीए है जो पंजाब नेशनल बैंक का करीब 1719.85 करोड़ रुपीज़ का K S K Mahanadi power company limited का, उसको वो एआरसी को बेचना चाहते हैं। तो इस तरह से एक बड़े एनपीए से वो निजात पाना चाह रहे हैं, ऐसा उन्होंने डिसीजन ले लिया है। तो लगातार वो अपने एनपीए को कम करेगी और इसी वजह से ये pnb का स्टॉक काफ़ी अच्छा लग रहा है, एंट्री पॉइंट अच्छा लग रहा है, कोई भी रेड फ्लैग जोन नहीं है इसके ऊपर, A S M G S M की लिस्ट में ये शामिल नहीं है। और 26.30 इसका 52 वीक का लो है और 46.35 इसका 52 वीक का हाई है। तो फिलहाल ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, एंट्री इसमें आपको करनी चाहिए, बहुत ही शानदार इस लेवल पे लग रहा है। तो दोनों सरकारी बैंक खरीदने के लिए अच्छे लग रहे हैं, आने वाले समय में दोनों मल्टी बैग रिटर्न दे सकते हैं। तो 500 और 100 रुपीज़ के टारगेट के साथ में इनमें पाँच साल के लिए आप निवेश कर ले, ये आपको डेफिनेटली वहाँ तक पहुँचते हुए दिखाई देंगे। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.